Hello everyone, welcome to exam IQ. इस वीडियो में आज हम लोग जेपीएससी और जेएसएससी के लिए संपूर्ण झारखंड देखेंगे। तो संपूर्ण झारखंड के अंतर्गत झारखंड का इतिहास आज देखेंगे। तो इसके अंतर्गत आज हम लोग झारखंड का परिचय व नामकरण से संबंधित देखेंगे टॉपिक। तो चलिए शुरू करते हैं झारखंड का परिचय व नामकरण। तो झारखंड का परिचय व नामकरण, तो झारखंड एक आदिवासी बहुल राज्य है। तो झारखंड कैसा राज्य है? एक आदिवासी बहुल राज्य है। तो झारखंड में मुख्य रूप से छोटा नागपुर पठार और संथाल परगना के वन क्षेत्र शामिल हैं। तो झारखंड में मुख्य रूप से छोटा नागपुर का पठार और संथाल परगना के वन क्षेत्र शामिल हैं। तो विंध्य और कैमूर की श्रेणियों से झारखंड को उत्तर से होने वाली आक्रमणों से सदैव सुरक्षा प्रदान की है। तो विंध्य और कैमूर जो है झारखंड के उत्तर में स्थित है, तो उनसे क्या फायदा हुआ है? तो यानी कि उत्तर से होने वाले आक्रमण से सुरक्षा झारखंड को। तो प्राचीन काल में गुप्त शासक और गौड़ शासक शशांक को छोड़कर किसी राजवंश ने झारखंड के क्षेत्र पर अधिक समय तक शासन नहीं किया था। इसके बाद मध्यकाल में देखते हैं, तो मध्यकाल में क्षेत्रीय राजवंशों के अधीन था। तो मध्यकाल में झारखंड जो था क्षेत्रीय राजवंशों के अधीन था, लेकिन प्राचीन काल में गुप्त शासक और मौर्य गौड़ शासक शशांक ने शासन किया था। और शशांक के बारे में क्या कहा जाता है? वह एक बौद्ध उत्पीड़क था। उन्होंने बौद्ध के सभी मंदिरों को तोड़वाने का आदेश भी दिया था और वे एक कट्टर शैव उपासक थे। तो शशांक से दो महत्वपूर्ण सवाल, और शशांक वही शासक है जिन्होंने बोधि वृक्ष को कटवाया था। और तो मध्यकाल में भी झारखंड पर विशेष प्रभाव नहीं पड़ा था। तो मध्यकाल में बाहरी आक्रमण नहीं हुए थे प्राय लगभग। किसके अंतर्गत था? तो मध्यकाल में झारखंड जो थे क्षेत्रीय राजवंशों के अधीन था। तो क्षेत्र राजवंश कौन कौन से थे? तो छोटा नागपुर के नागवंश, पलामू के रक्सेल वंश और सिंहभूम के सिंह वंश। तो झारखंड के तीन प्रमुख वंश थे, कौन कौन? छोटा नागपुर के नागवंश, पलामू के रक्सेल वंश और सिंहभूम के सिंह वंश। इसके बाद देखते हैं, इसके बाद बाद में उभरने वाले राजवंशों में प्रमुख कौन थे? तो मानभूम का मानवंश, तो खड़ इसके बाद रामगढ़ राज, खड़गड़िया राज, पंचेत राज, ढालभूम राज्य और पलामू का चेरो वंश। तो क्षेत्र राजवंशों में छोटा नागपुर खास का नागवंश सबसे अधिक समय तक शासन किया था। तो क्षेत्र राजवंशों में सबसे अधिक समय तक शासन करने वाला नागवंश कौन सा था? नागवंश था झारखंड का क्षेत्र राजवंशों में। तो सल्तनत काल में दिल्ली के सुल्तान अपने 300 वर्षों के शासनकाल में इस क्षेत्र को कभी भी पूरी तरह प्रभावित नहीं कर सके। तो सल्तनत काल का टाइम पीरियड क्या था? 1206 से लेके 1526 तक। तो 1526 में बाबर का आक्रमण हुआ था, उसके बाद भारत में मुगल राज की स्थापना हुई थी। और सल्तनत काल लगभग कितने समय तक चला था? सल्तनत काल लगभग 300 सालों तक चला था।
तो सल्तनत काल में झारखंड पर छिटपुट ही बाहरी आक्रमण हुए हैं, जैसे वीरभूम के राजा द्वारा सिंहभूम पर, तो मोहम्मद बिन तुगलक के सेनापति मलिक बया द्वारा हजारीबाग पर तथा उड़ीसा के शासक कपिलेंद्र गजपति द्वारा संथाल परगना पर। तो मोहम्मद बिन तुगलक ने हजारीबाग पर आक्रमण कब किया था? 1340 में। और उसके सेनापति कौन थे? मलिक बया। तो इसमें दोनों महत्वपूर्ण होते हैं। और उड़ीसा के शासक कपिलेंद्र गजपति का संथाल परगना पर भी आक्रमण हुआ था। और इसके संबंध में एक कथा क्या है? तो एक कथा के अनुसार उड़ीसा के राजा जयसिंह देव ने तेरहवीं सदी में स्वयं को झारखंड का शासक घोषित किया था। और यह सवाल जेएसएससी पंचायत सचिव में पूछा गया था। तो तेरहवीं सदी में जयसिंह देव ने झारखंड का शासक घोषित किया था। इस तरह खा, खानदेश के शासक आदिल शाह द्वितीय ने अपने सैन्य दल को झारखंड भेजा और झारखंडी सुल्तान की पदवी धारण की। तो झारखंडी सुल्तान की पदवी किसने धारण की थी? खानदेश के शासक आदिल शाह द्वितीय ने। लेकिन इन सब का कोई अस्थायी प्रभाव नहीं पड़ा और झारखंड की स्वतंत्रता बरकरार रही। यानी कि जब वे हमला करते थे उस, उसी समय उनका प्रभाव था। उसके बाद जब वे वापस लौट गए तो झारखंड के स्थानीय राजाओं ने अपने आप को फिर से स्वतंत्र घोषित कर लिया। तो मुगल काल में तीसरे मुगल बादशाह अकबर के शासनकाल में 1585 में मुगल साम्राज्य का झारखंड के बीच वास्तविक संपर्क स्थापित हुआ। तो झारखंड का वास्तविक संपर्क मुगलों से कब स्थापित हुआ था? यानी कि मुगल की स्थापना तो 1526 में ही हो गई थी, लेकिन झारखंड का वास्तविक संपर्क संपर्क मुगलों के साथ 1585 में हुआ था। किसके बीच? उसमें मुगल शासक कौन थे? अकबर। तब से झारखंड के क्षेत्र राजवंश बिहार उड़ीसा के मुगल सूबेदार को कर देने लगे। लेकिन उस समय भी जब 1585 में अकबर के साथ उसका संपर्क हुआ, तब भी झारखंड के शासक अकबर मुगल साम्राज्य को डायरेक्ट टैक्स ना दे के बिहार और उड़ीसा में जो मुगल सूबेदार थे उसको टैक्स देते थे, उनके थ्रू पहुंचते थे मुगल के पास टैक्स। लेकिन यह कर बहुत ही अनियमित थी, तो वो कर रेगुलर कर नहीं देते थे। जब उस पर दबाव पड़ता था तो तब वे जो झारखंड के क्षेत्र राजवंश थे वे हामी भर देते थे कि हम कर देंगे। जब दबाव कम हो जाता था तो कर देना बंद कर देते थे। इसके बाद फिर से दबाव मिलेगा, फिर से कर देंगे, यानी कि नियमित कर नहीं देते थे राजवंश, झारखंड के जो क्षेत्रीय राजवंश थे। उत्तर मुगल काल में, यानी कि उत्तर मुगल काल किसको बोलते हैं? औरंगजेब की मृत्यु के बाद। औरंगजेब की मृत्यु कब हुई? 1707 में। तो औरंगजेब की मृत्यु जब 1707 में हुई तो मुगल काल, मुगल राजवंश थोड़ा कमजोर हो गए और उसके बाद उत्तर मुगल काल जाने जाते हैं। कब तक? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तक। और उसके बाद अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को कैद कर लिया और उसे रंगून भेज दिया गया था।
उत्तर काल में मुगल बादशाह का और उसके सूबेदारों की झारखंड पर पकड़ कमजोर पड़ गई। तो इस काल में झारखंड के लिए नया खतरा मराठाओं का था। जब उत्तर काल में मुगलों की सत्ता थोड़ा कमजोर हो गई तो झारखंड में नया खतरा, एक नया खतरा रूप ले लिया। वो कौन था? मराठा का। तो मराठा आक्रमणों का सिलसिला 1741 से शुरू होकर 1803 ईस्वी तक चला। तो मठारा मराठा आक्रमण का सिलसिला 1741 से शुरू होकर 1803 ईस्वी तक चला। यह खतरा बड़ा रूप लेता उससे पहले ही अंग्रेज हावी हो गए। और झारखंड में अंग्रेजों का प्रवेश कब हुआ था? अठारह में। किस क्षेत्र से? सिंहभूम क्षेत्र से। झारखंड में अंग्रेजों का प्रवेश की प्रक्रिया सत्तर वर्षों में पूरी हुई। तो झारखंड में जब, झारखंड में तो वैसे तो अठारह सौ सॉरी अठारह सौ सड़सठ में नहीं, सत्रह सौ सड़सठ में झारखंड में आए थे अंग्रेज, सिंहभूम में प्रवेश किए थे अंग्रेज। और लेकिन पूरी तरह झारखंड क्षेत्र में कब तक पूरी कर पाए? अठारह सौ सैंतीस तक, यानी कि सत्तर, तकरीबन सत्तर साल तक झारखंड में इधर उधर अंग्रेजों का युद्ध चला, तब पूरी तरह अंग्रेजों के कंट्रोल में झारखंड क्षेत्र आया था। तो अंग्रेजों का प्रवेश झारखंड में कब हुआ था? सत्रह सौ सड़सठ में। किस क्षेत्र से? सिंहभूम क्षेत्र से। तो अंग्रेजों और उसके सहयोगियों, जिनमें अधिक कर्मचारी, जमींदार, ठेकेदार, महाजन आदि शामिल थे, झारखंड प्रवेश की जनजातियों में तीव्र प्रतिक्रिया हुई। <clears throat> जब सत्रह सौ सड़सठ में झार झारखंड क्षेत्र के सिंहभूम में <clears throat> अंग्रेजों का प्रवेश हुआ तो तो वहाँ तो सिंहभूम क्षेत्र के जनजातियों और झारखंड की जनजातियों में तीव्र प्रतिक्रिया हुई। तो इन सबने सबके जनजाति, जो जनजाति के बंद जीवन थे, उनमें उथल पुथल मचा दी और सब उटल उलट पलट कर दिया, क्योंकि अंग्रेजों ने अभी अपना कुछ रूल लग, लगाना शुरू कर दिया। इन्हीं सब कारणों से झारखंड में निरंतर जनजातीय विद्रोह होते रहे। इनमें से प्रमुख विद्रोह कौन कौन से थे? संथाल विद्रोह। संथाल विद्रोह कब हुआ था? 1855। मुंडा विद्रोह अठारह सौ निन्यानवे और तिलका विद्रोह, ढाल विद्रोह, काफ़ी विद्रोह हुए थे, जिसके बारे में डिटेल में विद्रोह के बारे में एक वीडियो में पढ़ेंगे। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में झारखंड के लोग, लोगों ने महत्वपूर्ण भागीदारी की। तो अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना हुई। स्थापना के बाद लोग राष्ट्रीय आंदोलन में भाग लेने के लिए महात्मा गांधी के नेतृत्व में एकजुट हुए। तो भारतीय राष्ट्र कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पचासी में ए ओ ह्यूम ने की थी। जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद हो गया तो झारखंड दक्षिण बिहार के नाम से जाना गया। तो तो झारखंड को पहले कौन से नाम से जाना जाता था? दक्षिण बिहार के नाम से।
झारखंड राज्य निर्माण आंदोलन का बीजारोपण बीसवीं सदी के आरंभिक दशक में हुआ था। तो झारखंड राज्य निर्माण आंदोलन का बीजारोपण कब हुआ था? तो पहली बार बीजारोपण 1912 में जे बार्थोलोमिन ने किया था। वे ढाका विद्यार्थी परिषद के सदस्य थे, तो उन्हीं के द्वारा किया गया था शुरुआत झारखंड राज्य निर्माण आंदोलन की प्रक्रिया। उसके बाद बाद में बहुत से नेता आए, उन्होंने प्रक्रिया को आगे बढ़ाया और आखिर में 15 नवंबर 2000 को झारखंड एक अलग राज्य बना। तो इस आंदोलन का नेतृत्व छोटा नागपुर उन्नति समाज, तो छोटा नागपुर उन्नति समाज की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस उन्नीस सौ पंद्रह में। किसने की थी? जुएल लाकड़ा ने। किसान सभा 1930 में ठेबले उरांव ने। छोटा नागपुर संथाल परगना आदिवासी सभा, इसी को आदि आगे चल के आदिवासी महासभा में परिवर्तित कर दिया गया। उसके बाद झारखंड पार्टी, जिसकी स्थापना 1950 में जयपाल सिंह ने किया। तो बीसवीं सदी के अंतिम चतुर्थांश में झारखंड मुक्ति मोर्चा ने नियमित आंदोलन किया, जिसके फलस्वरूप बिहार सरकार ने उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में झारखंड क्षेत्रीय स्वशासी परिषद की स्थापना की। तो झारखंड क्षेत्रीय स्वशासी परिषद को जैक भी बोला जाता है और जैक की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे में। अगर इसकी डेट भी पूछा जाए तो डेट क्या हो जाएगा? डेट डेट कब है आपको बताना है। इससे संबंधित अगर पिछले वीडियो आप देखे हैं तो आप बता सकते हैं, इससे संबंधित ऑब्जेक्टिव में कराया गया था। अब झारखंड के नामकरण से संबंधित देखते हैं। तो झारखंड की उत्पत्ति दो शब्दों से हुई है, जैसे कि कौन कौन शब्द है? झारखंड, तो एक है झाड़, यानी कि झाड़ का मतलब क्या हो जाएगा? झाड़ का मतलब झाड़ या तो झाड़, इसका मतलब वन हो जाएगा, और खंड यानी कि टुकड़ा, यानी कि झारखंड शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या हो जाएगा? वन प्रदेश। आज जिसे झारखंड के नाम से जाना जाता है उसे अतीत में, में यानी कि प्राचीन काल में विभिन्न नामों से जाना जाता था। तो इस क्षेत्र का प्रथम साहित्यिक उल्लेख ऐतरेय ब्राह्मण में मिलता है, और जिस जिसे इस ऐतरेय ब्राह्मण में झारखंड क्षेत्र का उल्लेख किस नाम से किया गया है? पुंड या तो पुंड्र नाम से किया गया है। इस क्षेत्र को वायु पुराण में क्या बोला गया है? अगर वायु पुराण की बात करें तो वायु पुराण में मुरंड बोला गया है। विष्णु पुराण में क्या बोला गया है? विष्णु पुराण में मुंड बोला गया है, और भागवत पुराण में किकट प्रदेश बोला गया है। और महाभारत में भी इसके संबंध में दो नाम प्रयोग हुआ है। तो महाभारत के दिग्विजय पर दिग्विजय पर्व में इस क्षेत्र को पुंडरीक देश, तो क्या ये बोला गया है महाभारत में?
पुंडरीक देश या तो पशु भूमि। और महाभारत में इस क्षेत्र का नाम पशु भूमि या तो पुंडरीक देश का प्रयोग किया गया है। और समुद्रगुप्त की समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति लेख में इस क्षेत्र को मुरुंड देश कहा गया है। और पूर्व मध्यकालीन संस्कृत साहित्य में झारखंड क्षेत्र के लिए क्या नाम प्रयोग होता था? कलिंद। तेरहवीं सदी के एक ताम्रपत्र में झारखंड शब्द का उल्लेख मिलता है और यह ताम्रपत्र जो है झारखंड शब्द का प्रथम पुरातात्विक प्रमाण है। मध्यकाल में मुस्लिम इतिहासकारों ने सामान्यतः इस क्षेत्र का उल्लेख झारखंड नाम से किया है। तो मुस्लिम इतिहासकारों ने मध्यकाल में इस क्षेत्र का उल्लेख किस नाम से किया है? झारखंड नाम से। झारखंड नाम का प्रयोग एक मुस्लिम इतिहासकार और लेखक शम्स ए सिराज अफीम अफीफ, जिन्होंने फिरोज ए फिरोज शाही की रचना की थी। इसके अलावा समीमुल्ला, तारीख ए बंगला के रचनाकार गुलाम हुसैन खां, सियार उल मुतखरीन के रचनाकारों ने भी झारखंड का उल्लेख झारखंड शब्द से किया है। इसके बाद भक्तिकालीन कवि कबीर और जायसी ने झारखंड का अपनी रचनाओं में उल्लेख किया है। किस नाम से? झारखंड क्षेत्र से ही किया है। इसके बाद उसके बाद झारखंड क्षेत्र में मुख्य रूप से छोटा नागपुर और संथाल परगना के वन क्षेत्र शामिल हैं। तो तो आज का झारखंड जो है पहले का छोटा नागपुर और संथाल परगना का ही पर्यायवाची है। तो तो छोटा नागपुर के बारे में भी जान लेते हैं कुछ। तो छोटा नागपुर झारखंड का सबसे बड़ा भाग है। तो अगर सामान्य सामान्य शब्दों में बोला जाए तो झारखंड का समानार्थी छोटा नागपुर को कहा जाता है, यानी कि छोटा नागपुर कहने का बोध झारखंड से ही है। चीनी यात्री फाहियान ने अपने यात्रा वृत्तांत में छोटा नागपुर पठार को कुकुट लाड कुकुट लाड कहा है। तो फाहियान ने क्या कहा है छोटा नागपुर को? कुकुट लाड। और एक अन्य चीनी यात्री कौन थे? ह्वेनसांग, जो हर्षवर्धन के शासनकाल में आए थे। उन्होंने छोटा नागपुर का को किस नाम से पुकारा है? की लो की लो ना सु का लाना अर्थात कर्ण सुवर्ण। और मध्य काल में रांची क्षेत्र किस नाम से जाना जाता था? कोकरा या खोखरा नाम से जाना जाता था मध्यकाल में। और यही क्षेत्र आगे चल के चुटिया नागपुर, चुटा नागपुर और सामान्यतः छोटा नागपुर से जाने जाने लगा। और सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है ब्रिटिश काल में सत्रह सौ पैंसठ से 1833 तक इस क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता था?
छोटा नागपुर के नाम से। उसके बाद 1834 में अंग्रेजों ने इसे दक्षिण पश्चिम सीमांत agency, south west frontier agency की के नाम से एक प्रशासनिक इकाई बनाया और और जिसका मुख्यालय विल्किंसनगंज या तो विशनपुर, और वही विशनपुर या विल्किंसनगंज को आगे चल के रांची के नाम से जाना गया। उसके बाद देख लेते हैं संथाल परगना के बारे में। तो संथाल के परगना के बारे में क्या किया, तो छोटा नागपुर झारखंड का सबसे बड़ा भाग है, तो छोटा नागपुर झारखंड का दूसरा बड़ा भाग है। तो इस क्षेत्र का प्राचीनतम नाम क्या है? तो संथाल परगना का प्राचीनतम नाम क्या है? नारीखंड। बाद में इसे क्या किस नाम से जाना जाने लगा? कांकजोल के नाम से जाना जाने लगा। तो ह्वेनसांग ने संथाल परगना के राजमहल क्षेत्र का उल्लेख किस नाम से किया है? की चिंग कोईलोई। की चिंग कोईलोई के नाम से, कोयल कोयला के नाम से किसने प्रयोग किया है राजमहल के लिए? ह्वेनसांग ने। तो राजमहल का नामकरण मध्यकाल में हुआ था और संथाल परगना के एक महत्वपूर्ण भाग जिसमें राजमहल, पाकुड़, गोड्डा और दुमका के कुछ हिस्से शामिल शामिल थे, इसको दामी एक कोह अर्थात पहाड़ी अंचल के नाम से जाना जाता था। तो ये था झारखंड का परिचय और नामकरण से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण सवाल। अब आगे वाले वीडियो में देखेंगे पाषाण काल, नव पाषाण काल के बाद झारखंड। तो thanks for watching.